नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains पर। मैं पंकज तिवारी। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं रघुकौत्ससंवादः। जो हमारा पाठ चल रहा था उसका आज NCERT Solutions हम लोग सॉल्व करेंगे। आप लोग तैयार हैं तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए और जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कर दीजिए। यदि अपने दोस्तों तक शेयर नहीं किया है तो उनको जल्दी से जल्दी सूचित सूचित जरूर कर देना है। आपको एक बात ध्यान और रखना है, जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म magnet brains जो आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराता है और उसके साथ साथ magnet brains आपको दो प्लेटफॉर्म भी देता है, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। हिंदी मीडियम पर कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है क्वालिटी कंटेंट के साथ। और इंग्लिश मीडियम पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। तो फिर देर किस बात की, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को करिएगा लाइक। एक बात और, और ध्यान रखना है कि magnet brains कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक के Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board सहित समस्त बोर्डों के बहुत सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो नोट्स की जानकारी जरूर लीजिएगा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में E-Notes और ई बुक्स के माध्यम से संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी, ध्यान रखेंगे। चलिए आज की क्लास रहेगी कक्षा बारहवीं संस्कृत ऐच्छिक रघुकौत्ससंवादः द्वितीय पाठः और NCERT Solutions हम लोग सॉल्व करेंगे। जो इसके क्वेश्चंस हैं वो आपको ध्यान से पढ़ना है। देखिएगा, पहला अभ्यास कार्य में पहली हमारी एक्सरसाइज रहेगी जिसमें लिखा हुआ है प्रश्न क्रमांक एक। इसका मतलब है संस्कृत भाषा उत्तरम लिखत। देखिए, संस्कृत भाषा से या संस्कृत भाषा के द्वारा, उत्तरम माने उत्तर को, लिखत माने लिखो। यहां पर देखिए सीधी सीधी बात है, आप पहले क्वेश्चन को समझ जाइए कि वो कहना क्या चाहता है। पहला प्रश्न है कौत्स कौत्सः कस्य शिष्य आसीत्। कौत्स किसके शिष्य थे? कौत्स किसका शिष्य था या कौत्स किसके शिष्य थे? सम्मान सूचक लगाएंगे तो कौत्स किसके शिष्य थे, और सीधा सीधा आप वाक्य का अर्थ निकालेंगे कि कौत्स किसका शिष्य था। तो कौत्सः कस्य शिष्यः आसीत्। तो कौत्सा में प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है, कस्य में षष्ठी का एक वचन और शिष्य में प्रथमा का एक वचन, आसीत लंग लकार का रूप लगा हुआ है, इसलिए मतलब थे। तो कौत्स किसके शिष्य थे? तो आप सीधा सीधा कहेंगे कि वरतंतु। देखिएगा, कौत्सः महर्षि वरतंतोः शिष्यः आसीत्। कौत्स महर्षि वरतंतु के शिष्य थे। ठीक, वरतंतु के शिष्य, कौत्सः महर्षि वरतंतु शिष्यः आसीत्। तो देखिए आपने देखा होगा कि एक पदेन उत्तर और संस्कृत भाषा से उत्तर देने में अंतर क्या है। यहाँ पर भी कस्य के स्थान पर केवल और केवल महर्षि वरतंतु जोड़ना है, बाकी आपका पूरा का पूरा प्रश्न से हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे। फिर इसके बाद दूसरे नंबर का प्रश्न होगा रघु कम अध्वरम अनुतिष्ठति इसमें। रघु माने महाराज रघु, ठीक है ना। महाराज रघु किसको अध्वरम अनुतिष्ठति माने बैठने के लिए कहते हैं। ठीक, किसको बैठने के लिए कहते हैं? तो कहां पर बैठने के लिए कहते हैं? जहां पर उन्होंने यज्ञ किया था वहां पर बैठने के लिए कहते हैं। कौन सा यज्ञ करते हैं वो और जिसमें सब कुछ दान निछावर कर देते हैं? तो रघु कम अध्वरम, रघु क्या अध्वर करते हैं, अनुतिष्ठति करते हैं, क्या बैठ करके, मतलब पूरा दान दे करके। रघु विश्वजित नामक अध्वरम अनुतिष्ठति इसमें, अर्थात उन्होंने विश्वजित नामक यज्ञ क्या किया था, क्या था, यज्ञ किया था। विश्वजित नामकम अध्वरम, तो अध्वरम तो हमारा प्रश्न में ही लिखा हुआ है, तो आपको कम की जगह विश्वजित नामकम बस लिख देना है। विश्वजित नामक यज्ञ अध्वरम अनुतिष्ठति, उन्होंने अनुष्ठान के स्वरूप किया था। कौत्सा किमर्थम रघु प्रापः, ठीक, कौत्स किस लिए रघु के पास पहुंचते हैं? ठीक है, बताइए जल्दी से, कौत्स किस लिए, किस अर्थ के लिए रघु के पास पहुंचते हैं? तो गुरु दक्षिणार्थम, कौत्सः गुरु दक्षिणार्थम धनम याचितुम रघु प्रापः। ठीक, किसके लिए पहुंचते हैं? देखिए कौत्सा में प्रथमा का एक वचन है, किमर्थम माने किस लिए, रघु माने रघु को, प्रापः माने प्राप्त करते हैं या पहुंचते हैं। तो कौत्सः गुरु दक्षिणार्थम धनम याचयितुम, ठीक, गुरु दक्षिणा के लिए धन की याचना करने के लिए रघु के पास पहुंचते हैं। किसके लिए? गुरु दक्षिणार्थम, गुरु दक्षिणा अर्थम, गुरु दक्षिणा के लिए धनम याचयितुम, याच धातु से तुमुन प्रत्यय लग करके याचयितुम बन जाएगा यहाँ पर। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलेंगे और दिया हुआ है घा नंबर का प्रश्न जिसमें लिखा है मंत्र कृताम अग्रणी का आसीत। मंत्र कृताम अग्रणी कौन था? मतलब मंत्रों में अग्रणी कौन था? तो वरतंतु के शिष्य, ठीक, कौन थे? कौत्स। तो यहां पर वरतंतु ऋषि ही अग्रणी माने जाएंगे, क्योंकि मंत्रों के चारों वेदों के चौदह विद्याएं उन्होंने प्राप्त करवाई थी कौत्स को। तो मंत्र कृताम अग्रणी महर्षि वरतंतु आसीत, महर्षि वरतंतु अग्रणी थे किसमें? मंत्र कृताम में, मंत्रों को जानने में बहुत अग्रणी थे। कौन? वरतंतु। तो मंत्र कृताम द्वितीय विभक्ति अग्रणी ही महर्षि वरतंतु आसीत। यहां पर भी का की जगह पर महर्षि वरतंतु आपको जोड़ देना है।
इसके बाद तीर्थ प्रतिपादितर्धि नरेंद्र कथमिव आभाति स्म। तीर्थ प्रतिपादितर्धि, ठीक है ना, अर्थात ऐसे राजा जिन्होंने सब कुछ अपना सदाचार के लिए, सत आचरण के लिए दान कर दिया हो, वह कैसे, किसके समान आभाति स्म, किसके समान सुशोभित हो रहे थे, बताइए किसके समान? वह ऐसे देखिए निवार इव आभाति स्म, ठीक, वह कटे हुए डंठलों की भांति। जैसे जब वो क्या बोलते हैं उसको, धान्य, धान्य के पौधे लगे रहते हैं जो आकस्मिक उग जाते हैं जंगलों में और फिर उनसे फल को निकाल लिया जाता है, उनके डंठल जो शोभायमान होते हैं, वैसे निवार के, निवार इव अर्थात उन डंठलों की भांति कौन सुशोभित हो रहे थे? नरेंद्र, अर्थात जो जिन्होंने सदाचरण के लिए, सत आचरण के लिए सब कुछ दान में कर दिया हो, मतलब ऊपर का पूरा फल दान कर दिया हो, लेकिन वह शरीर मात्र से सुशोभित हो रहे थे। तीर्थ प्रतिपादितर्धि नरेंद्र स्तंभेन अवशिष्ट, बचे हुए निवार युवा भांति, बचे हुए जो डंठल थे उसके समान शोभायमान हो रहे थे। चातकोपि कम ना याचते, चातक भी किससे नहीं मांगते, तो मेघों से नहीं मांगते, खाली मेघों से, जिसने पूरा जल अपना दे दिया हो, ऐसे मेघों से चातक पक्षी भी जल की याचना नहीं करता है। तो मैं कैसे करूं महाराज आपसे, क्योंकि आपने भी तो संपूर्ण अपना जो यश वैभव था सब दान में दे दिया है। तो चातकोपि निर्गलितांब गर्भ शरद घनम न याचते, चातकोपि चातक भी निर्गलितांब अर्थात जिसका खाली हो चुका हो अंब अर्थात जल, ऐसे उस गर्भ शरद ऋतु में वह बादलों से भी क्या नहीं मांगते हैं, जल नहीं मांगते हैं। कौन? चातक पक्षी। ठीक है, तो ये हमारा इसका आंसर हुआ। चातकोपी चातकः प्लस अपि, तो यहां विसर्ग संधि हो जाएगी। और निर्गलित अंब, निर्गलित अलग हो जाएगा, अंब अलग हो जाएगा, अंब माने जल होता है, और गर्भ घर शरद घनम न याचते, याच धातु से याचते याचते याचनते ऐसे बनेगा। इसके बाद छह नंबर का प्रश्न होगा जिसमें लिखा हुआ है कौत्सस्य गुरु गुरु दक्षिणात्वेन कियत् धनम देयमिति आदिदेशः। कौत्सस्य गुरु, ठीक, कौत्स के गुरु, कौत्सस्य मतलब कौत्स के, गुरु माने गुरु, कौत्स के गुरु गुरु दक्षिणा के लिए, गुरु दक्षिणा के स्वरूप कियत धनम कितना धन देयम इति देने के लिए आदिदेश माने आदेश देते हैं। जब बार बार कौत्स के द्वारा यह निवेदन किया जाता है, बार बार उनको यह कहा जाता है कि नहीं गुरु गुरुजी आज कुछ तो दक्षिणा लेनी पड़ेगी, कुछ तो दक्षिणा लेनी पड़ेगी, तब उनके गुरु क्या हो जाते हैं, आवेश में आकर के क्रोधित होकर के क्या कर देते हैं, उनसे कहते हैं कि मुझे अब कितना दो, चतुर्दश कोटि स्वर्ण मुद्रिकाएं, मतलब चौदह करोड़ कितनी स्वर्ण मुद्रिकाएं देने के लिए आदेश देते हैं। तो कियत धनम कितना धन? चतुर्दश कोटि। देखिए कौत्सस्य गुरु गुरु दक्षिणा दक्षिणात्वेन चतुर्दश कोटि सुवर्ण मुद्राः प्रदेयाः इति आदिदेशः। वो कहते हैं कि मुझे चौदह करोड़ जितनी आपने विद्या ग्रहण की है, चतुर्दश प्रकार की विद्याएं, उतने ही करोड़ की मुझे स्वर्ण मुद्राएं क्या करो, आदिदेश प्रदान करो। आदिदेश का मतलब प्रदान करो। अब यहां पर देखें कौत्सस्य में षष्ठी का एक वचन, गुरु में प्रथमा का एक वचन और गुरु दक्षिणात्वेन यहां पर आपका लगा हुआ है क्या, तृतीया विभक्ति का एक वचन, चतुर्दश कोटि में आपका प्रथमा का एक वचन, सुवर्ण मुद्रा में आपका प्रथमा का बहुवचन रूप लगा है, प्रदेयाह यहां पर भी आपका क्या है, प्रथमा का बहुवचन, इति आदिदेशः, आदेश देते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है रघु कस्मात् परिवादात भीतः आसीत। रघु किससे परिवादात भीतः आसीत, ठीक, को किसको अपने परिवाद से क्या कर देते हैं, डरा देते हैं। बताइए कौन रघु के परिवार से कौन डर जाता है, तो बताइए जल्दी से। दातारम भीतः रघो अनाप्य कश्चित याचकः गुरु प्रदेयम। कश्चित याचका, कोई याचक गुरु प्रदेयम, गुरु के द्वारा दिए गए अर्थ रघो अनवाप्य अन्यम दातारम गतः इति परिवाता रघु भीता आसीत। किससे भयभीत हो गए थे रघु? उन्होंने कहा कि यदि आप गुरु के लिए दक्षिणा देने के लिए आप किसी दूसरे दानी के पास पहुंचेंगे तो लोग हमारी निंदा करेंगे, परिवाद करेंगे, हमारी निंदा करेंगे, हमारी निंदा करेंगे और हमारा अपयश हो जाएगा, और जिसका अपयश नष्ट हो जाता है ऐसे व्यक्ति की तो मृत्यु से बढ़कर की उसकी दुर्गति होती है। इसीलिए आप कहीं नहीं जाएंगे, ठहरो, मैं आपकी व्यवस्था करता हूं। कश्चित याचक, किसी याचक, अगर कोई याचक गुरु प्रदेयम, गुरु को प्रदान करने के लिए, गुरु को देने के लिए अर्थम अर्थात पैसा, रघु अनवाप, ये कहते हैं रघु, राजा रघु कहते हैं कि नए अन्नदातारम गता, किसी के यहाँ नहीं आप जाएंगे। इति परिवाता रघु भीता आसीत, इसी परिवाद को लेकर के राजा रघु भयभीत हो गए थे। कहा धनचित बराबर कश्चित, तो विसर्ग संधि याचिका में प्रथमा का एक वचन गुरु गुरु प्रदेयम यम प्रत्यय यहाँ हो जाएगा, और अर्थम रघु में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है, और अनवाप्य आप धातु है वहां पर अनुपसर्ग है, अन्य दातारम द्वितीय विभक्ति गता में गम धातु है, परिवादात में पंचमी और रघु में प्रथमा का एक वचन, भीतरार्था नाम भय हेतु में यहाँ पंचमी विभक्ति लग गई है, भीता भीता भी भी वीरति वाच्यम आसीत में लंग लकार रूप लगा, ध्यान रखेंगे। फिर इसके बाद अगला प्रश्न दिया हुआ है कस्मात अर्थम निष्कृष्टुम रघु चकमे। कस्मात किसके अर्थ के लिए, किससे अर्थ लेने के लिए निष्कृष्टुम रघु चकमे तैयार हो जाते हैं छीनने के लिए धन। किससे धन छीनने के लिए राजा रघु तैयार होते हैं? कुबेरात। कुबेरात अर्थम निष्कृष्टुम रघु चकमे, अर्थात कुबेर से धन छीनने के लिए क्या करते हैं राजा रघु, अपनी इच्छा जताते हैं।
इच्छा जताते हैं और मन में यह दृढ़ करते हैं कि अब क्या है, अब बस एक ही उपाय है कि राजा क्या है, कुबेर से हमें क्या करना पड़ेगा, धन छीनना पड़ेगा। तो कुबेरात में पंचमी विभक्ति, क्योंकि कस्मात में भी पंचमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, रघु में प्रथमा का एक वचन लगा है, ठीक, और निष्कृष्टुम तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है यहाँ। आगे देखेंगे, इसके बाद अगले प्रश्न पर चलेंगे और लिखा हुआ है हिरण्यमयीम वृष्टिम के शशंसु, हिरण्यमयीम वृष्टिम के ससंसु, ठीक। हिरण्यमयीम का मतलब होता है हिरण्यमयी वस्तु को वृष्टि वर्षा के द्वारा कौन क्या हो जाता है, सशंकित हो जाता है और आश्चर्यचकित हो जाता है। हिरण्यमयीम वृष्टिम गृह कोषे नियुक्ता अधिकारिणा शशंसु, आश्चर्यचकित हो जाते हैं और जाकर के महाराज को बतलाते हैं। देखिए हिरण्यमयीम में द्वितीय विभक्ति, वृष्टिम में द्वितीय विभक्ति और गृह कोशे में सप्तमी का एक वचन, नियुक्ताः में प्रथमा का बहुवचन, अधिकारिणा में प्रथमा का बहुवचन, स शंसु, ठीक, स संसु। तो यहाँ पर भी आपका सशंकित हो जाना। फिर लिखा हुआ है कौ अभिनंद सत्व अभूताम, कौन अभिनंदित मतलब जिससे कौन थे दोनों लोग जिनसे पूरी प्रजा क्या थी, प्रसन्न थी। दो रघु कौत्सव, रघु और कौत्सव दोनों से प्रसन्न हो जाती है वहां की कौन, साकेत निवासिनौ। अंतिम पंक्ति में, अंतिम श्लोक में दिया हुआ है। तो दो रघु कौत्सव, रघु और कौत्स से दोनों पूरी प्रजा प्रसन्न हो जाती है उनके व्यवहार से। आगे देखें दूसरे नंबर का हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर एक्सरसाइज, दूसरे नंबर का प्रश्न है जिसमें लिखा है कोष्ठकात समुचितम पदम आदाय रिक्त स्थानानि पूर्यत। कोष्टक से समुचित पद को लेकर के, आदाय माने लेकर के, रिक्त स्थानानि पूर्यत, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। देखिए कोष्टक से आपको क्या करना है, बोले कुछ पदों को लेकर के आपको इसमें जो उचित पद हो उसको लेना है। जैसे यशः खाली स्थान अतिथिम प्रयुज्जगामा, तो इसमें दिया है प्रकाशः कृष्णा आतिथेया। फिर मान धनाग्र्यायै खाली स्थान तपोधनम उवाच विशांपति कृतांजलि कौत्स, और कुशाग्र बुद्धि कुशली ते शिष्या ते गुरु अग्रणी, और हे राजन सर्वत्र अवेहि दुखम वार्तम असुखम स्तंभेन अवशिष्टा खाली स्थान युवाभासी धान्यम निवारा वृक्षा, हे विद्वन गुरु कियत प्रदेयम त्वया मया लोकेन, और खाली स्थान अचिंतित्वा गुरुणा अहम उक्ता शरीर क्लेशम अर्थकार्श्यम रोग क्लेशम। यहाँ पर ठीक, तो आपको इसमें से उचित पदों को क्या करना है, चुनना है और इसमें खाली स्थान में फिल कर देना है। ध्यान रखेंगे तो इसमें जैसे मान के चलिए आप देख लीजिए, इसमें जैसे ये लिखा है यशः प्रकाशः अतिथिम प्रयोजगामः, और अपने कैसे अपने यश के समान प्रकाशित हो रहे हो और अतिथि का प्रयोजगामः जाकर के क्या कर देते हैं, स्वागत करते हैं।
ठीक, और मान धनाग्रण्याई विषाम पत्ती, तो यहाँ राजा के लिए विषाम पति आया हुआ है। ठीक, कुशाग्र बुद्धि ते गुरु कुशली, तुम्हारे गुरु कुशल हैं। ठीक, हे राजन सर्वत्र वार्तम अवेही, ठीक, हे राजन सभी जगह यह बातचीत होगी। स्तंभेन अवशिष्टा निवारा, तुम डंठलों के समान सुशोभित हो रहे हो। हे विद्वान त्वया गुरुवे कियत प्रदेयम, तुम्हारे द्वारा, तुम्हारे गुरु के, हे विद्वान तुम्हारे द्वारा गुरु को कितना धन प्रदान किया जाना है। अर्थ कार्यम अचिंतित्वा गुरुणा अयम मुक्ता, अर्थ कार्य के लिए चिंतित्वा चिंत करके, गुरुणा माने गुरु से, अहम मुक्ता माने मैंने कहा। अब यहां पर प्रश्न क्रमांक तीसरे को ध्यान से देखेंगे, जिसमें लिखा हुआ है अधोलिखितानाम प्रसंगम हिंदी भाषा व्याख्या कार्य, नीचे लिखे हुए प्रसंग की हिंदी भाषा से व्याख्या करो। ठीक, तो यहां पर जैसे लिखा है कोटि चतस्रो दस चा आहरा, ठीक, तो चतुर्दश कोटि, ठीक, तो यहां पर आपको हिंदी में अनुवाद कर देना है, इसका प्रसंग सा प्रसंग हिंदी व्याख्या करना है। जैसे प्रसंग में दिया हुआ है, प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती द्वितीय भागा से रघुकौत्ससंवाद नामक पाठ से ली गई है। यह पाठ कवि कुल कुल शिरोमणि महाकवि कालिदास द्वारा रचित रघुवंश महाकाव्यम के पंचम सर्ग में से संपादित किया गया है। इसमें महर्षि वरतंतु के शिष्य कौत्स का गुरु दक्षिणा के लिए आग्रह, बार बार के आग्रह से क्रोधित ऋषि द्वारा पढ़ाई गई चौदह विद्याओं की संख्या के अनुरूप चौदह करोड़ मुद्राएं देने का आदेश। सर्वस्वदान कर चुके राजा रघु से कौत्स की धन याचना और रघु के द्वार से याचक खाली हाथ लौट गया। इस अपकीर्ति के भय से रघु का कुबेर पर आक्रमण का विचार तथा भयभीत कुबेर द्वारा रघु के खजाने में धन वर्षा करने को संवाद रूप में वर्णित किया गया है। मतलब यहाँ पर जो ये कोटि चतस्त्रो दस चाह आधारा, ये पाठ में उन्होंने प्रसंग बताया है, पूरे प्रसंग को ध्यान से देखना है। अब व्याख्या देखिएगा, व्याख्या क्या है जो आपके इस, इस सूक्ति का है, इस मतलब है कि महर्षि वरतंतु मंत्रदृष्टा ऋषि थे, ना उनमें विद्या का अभिमान था और ना गुरु गुरु दक्षिणा में धन का लोभ। और कौत्स नामक एक शिष्य ने ऋषि से चौदह विद्याएं अत्यंत भक्ति भाव से ग्रहण की। विद्या प्राप्ति के पश्चात कौत्स ने गुरु दक्षिणा स्वीकार करने का आग्रह किया और ऋषि ने कौत्स के भक्ति भाव को ही गुरु दक्षिणा मान लिया, परंतु कौत्स गुरु दक्षिणा देने के लिए जिद करता रहा और इस जिद से रुष्ट होकर के कवि ने उसे पढ़ाई गई एक विद्या के लिए करोड़ सुवर्ण मुद्राएं के हिसाब से एक करोड़ चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएं भेंट करने का आदेश दे दिया। कोटि चतस्त्रो दस चा आहरा, ठीक, एक करोड़ स्वर्ण मुद्राओं के हिसाब से उन्होंने मांग लिया कि चौदह विद्याएं हैं तो चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएं आप मुझे दोगे। फिर इसके बाद लिखा है माँ भूत परिवाद नवावतारा, ठीक, माँ भूत परिवादन, ठीक। अब इसके परिवाद का मतलब है यहाँ पर क्या होना, अपमान होना या निंदा होना। माँ भूत परिवाद नवावतारा, तो यहाँ पर भी आप वही प्रसंग देखेंगे। प्रसंग को देखिएगा ध्यान से कि प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती द्वितीय भाग से रघुकौत्स संवाद नामक पाठ से ली गई है। यह पाठ कवि कुलगुरु कवि कुल शिरोमणि महाकवि कालिदास के द्वारा रचित रघुवंश महाकाव्यम के पंचम सर्ग में से संपादित किया गया है। इसमें महर्षि वरतंतु के शिष्य कौत्स की गुरुदक्षिणा के लिए आग्रह, बार बार के आग्रह से क्रोधित ऋषि द्वारा पढ़ाई गई चौदह विद्याओं की संख्या के अनुरूप चौदह करोड़ मुद्राएं देने का आदेश सर्वस्वदान कर चुके राजा रघु से कौत्स की धन याचना और रघु के द्वार से याचक खाली हाथ न लौट जाए, इस अपकीर्ति के भय से रघु का कुबेर पर आक्रमण का विचार तथा भयभीत कुबेर द्वारा रघु के खजाने में धन वर्षा करने का संवाद रूप में वर्णित किया गया है। अब इसमें थोड़ा सा बढ़ गया है, क्यों? उसमें इसके पहले वाले में प्रसंग कहाँ तक था कि धन याचना किया गया और सर्वस्व दान करने के साथ उन्होंने क्या कर दिया था, अपनी अपकीर्ति के बारे में, यहाँ इस यहाँ से बढ़ गया है, ठीक है ना, खाली हाथ ना लौट जाए, और इस अपकीर्ति के डर से, इस अपयश के डर से यहाँ पर प्रसंग थोड़ा सा आपका यहाँ बढ़ गया है। फिर इसके बाद आप व्याख्या देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। महर्षि वरतंतु का शिष्य कौत्स राजा रघु के पास गुरु दक्षिणार्थ धन याचना के लिए आता है और रघु विश्वजित यज्ञ में सर्वस्व दान कर चुके हैं, अतः वे सुवर्ण पात्र के स्थान पर मिट्टी के पात्र में जल आदि लेकर के कौत्स का स्वागत करते हैं और कौत्स मिट्टी का पात्र देख करके अपने मनोरथ की पूर्ति में हताश हो हो जाता है और वापस लौटने लगता है। ठीक, तो यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है कि क्या आपको बताया जा रहा है, द्वित्राण अहन अर्हसि सोडुम अरहन। ठीक, तो यहाँ पर भी उन्होंने वही कहा है कि आप दो तीन दिन क्या करो, मेरे यहाँ पर रुक जाओ, मैं कुछ व्यवस्था करता हूँ। प्रसंग देखें, प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती द्वितीय भाग से raghu kots samvad नामक पाठ से ली गई है। यह पाठ कवि कवि कुल शिरोमणि महाकवि कालिदास के द्वारा रचित रघुवंश महाकाव्यम के पंचम सर्ग में से संपादित किया गया है। इसमें महर्षि वरतंतु के शिष्य कौत्स का गुरु दक्षिणा के लिए आग्रह और बार बार के आग्रह से क्रोधित ऋषि द्वारा पढ़ाई गई चौदह विद्याओं की संख्या के अनुरूप चौदह करोड़ मुद्राओं देने का आदेश सर्वस्व दान कर चुके राजा रघु से कौत्स की धन याचना, रघु के द्वारा से याचक खाली हाथ न लौट जाए, इस अपकीर्ति के भय से रघु का कुबेर पर आक्रमण का विचार और भयभीत कुबेर द्वारा रघु के खजाने में धन की वर्षा करने का संवाद रूप में वर्णित किया गया है।
तो देखिए, कहीं ना कहीं से महाराज रघु के द्वारा व्यवस्था की गई। अब यहाँ पर देखें, राजा रघु खाली हाथ ना लौट जाए, कौत्स को रोकते हैं, क्योंकि सम्मानित व्यक्ति के लिए अपयश मृत्यु से बढ़कर के होता है। अतः उन्हें भय यह है कि कहीं प्रजा की निंदा न फैल जाए कि कोई याचक रघु के पास से खाली हाथ लौट गया है, इसीलिए आप दो तीन दिन मेरे पास क्या करो, ठहर जाओ। आगे देखिए, मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा इसका अर्थ नहीं किया है क्योंकि जितना विस्तार करेंगे तो बढ़ता ही जाएगा, इसीलिए मैं इनको छोटे रूप में आपके समक्ष लाया हूं, क्योंकि आप पूरा पैराग्राफ देखेंगे तो अर्थ इतना बड़ा हो जाएगा। आपके पूरे पैराग्राफ में भाग एक, दो, तीन, चार में मैंने सारी चीज़ें बतलाई हैं। अगर आपको लगता है कि इसको और अच्छी गहराई से पढ़ना है तो अनुवाद भाग एक, दो में जाएंगे या कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में जाएंगे तो उसमें सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, ध्यान रखें। निष्कृष्टमर्थम चकमे कुबेरात, अब यहाँ पर भी उन्होंने निश्चय कर लिया और इच्छा जताई कि कुबेर से हमें धन छीनना होगा। फिर से यहाँ पर आप प्रसंग पर चलेंगे। प्रसंग में क्या दिया गया है ध्यान से देखें। प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती द्वितीय भाग से रघुकौत्स संवाद नामक पाठ से ली गई है। यह पाठ कविकुल शिरोमणि महाकवि कालिदास के द्वारा रचित रघुवंश महाकाव्य के पंचम सर्ग में से संपादित किया गया है। इसमें महर्षि वरतंतु के शिष्य कौत्स को गुरु दक्षिणा के लिए आग्रह, बार बार आग्रह से क्रोधित ऋषि द्वारा पढ़ाई गई चौदह विद्याओं की संख्या के अनुरूप चौदह करोड़ मुद्राएं देने का आदेश और सर्व सौदान कर चुके राजा रघु से कौत्स की धन याचना रघु के द्वार से याचक खाली हाथ ना लौट जाए, इस अपकीर्ति के भय से रघु का कुबेर पर आक्रमण का विचार तथा भयभीत कुबेर द्वारा रघु के खजाने में धन वर्षा करने का संवाद रूप में वर्णित किया गया। देखिए, प्रसंग हमेशा पाठ का एक ही होता है, ठीक है, और प्रसंग में बस इतना ध्यान रखना है कि किस के, किस पंक्ति के बारे में क्या वर्णित किया गया है वो आपको ध्यान रखना पड़ता है बस। इसीलिए मैं यहाँ पर बार-बार प्रसंग लिख कर के इसलिए दिखा रहा हूँ आपको क्योंकि एक्सरसाइज है और आपको कैसे अपने नोटबुक में तैयार करना है, कैसे आपको सिस्टम से लिखना है परीक्षा में, इसीलिए मैं यहाँ पर आपको लिख रहा हूँ। नहीं तो मैं पहले ही प्रश्न में एक बार बता देता कि प्रसंग एक बार लिख लेना, इसी प्रसंग को आप बार बार मत लिखना, ठीक है। इसलिए आपको क्वेश्चन में लिखना पड़ेगा, इसलिए मैं बार बार यहाँ जल्दी से इसको रीड कर देता हूं, ठीक। व्याख्या को ध्यान से देखिएगा। वे कौत्स से उसका मनोरथ पूछते हैं और कौत्स सारा वृत्तांत सुनाते हुए कहते हैं कि गुरु के आदेश के अनुसार चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्रिकाएं गुरु दक्षिणा में भेंट करनी है। रघु कौत्स से दो तीन दिन के लिए आदरणीय अतिथि के रूप में ठहरने का आग्रह करते हैं, जिससे उचित धन का प्रबंध किया जा सके। कौत्स राजा की प्रतिज्ञा को सत्य मानकर ठहर जाता है और उनसे क्या है, भग-, वो महाराज रघु उनसे कहते हैं कि मैं कुछ प्रबंध करता हूं, और फिर वो मन में इच्छा जताते हैं कि अब कुबेर से ही धन छीनना होगा। बस इतना इसकी व्याख्या आपकी हो जाएगी। फिर इसके बाद दिदेश कौत्साय समत्वमेव, दिदेश कौत्साय, उन्होंने संपूर्ण अपना धन किसको दे दिया था, कौत्स के लिए दिदेश दे दिया था।
यहां पर भी देखिएगा प्रसंग को, आपको प्रसंग फिर से देखना है, ध्यान से देखिएगा क्या लिखा हुआ है। प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती द्वितीय भाग से रघुकौत्ससंवादः नामक पाठ से ली गई है। यह पाठ कवि कुल शिरोमणि महाकवि कालिदास के द्वारा रचित रघुवंश महाकाव्यम के पंचम सर्ग में से संपादित किया गया है। इसमें महर्षि वरतंतु के शिष्य कौत्स का गुरु दक्षिणा के लिए आग्रह और बार बार के आग्रह से क्रोधित ऋषि द्वारा पढ़ाई गई चौदह विद्याओं की संख्या के अनुरूप चौदह करोड़ मुद्राएं देने का आदेश। सर्वस्व दान कर चुके राजा रघु से कौत्स की धन याचना, रघु के द्वार से याचक खाली हाथ लौट गया। इस अपकीर्ति के भय से रघु का कुबेर पर आक्रमण का विचार तथा भयभीत कुबेर द्वारा रघु के खजाने से धन वर्षा करने का संवाद रूप में वर्णित किया गया है। प्रसंग में तो वैसे सारी चीजें आपको यहाँ पर दी गई हैं और पूरे पाठ का प्रसंग ये आपके साथ हमेशा से चल रहा है, तो आपको ध्यान रखना है। रघु भी उनकी याचना पूर्ति के लिए धन के स्वामी कुबेर पर आक्रमण का विचार करते हैं और कुबेर रघु के पराक्रम से भयभीत होकर के रघु के खजाने में सुवर्ण वृष्टि कर देते हैं। उदार रघु यह सारा धन कौत्स को दे देते हैं, परंतु निर्लोभी कौत्स उनमें उनमें से केवल चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएं लेकर लौट जाता है। दाता संपूर्ण धनराशि देकर अपनी उदारता प्रकट करते हैं और याचक आवश्यकता से अधिक एक कौड़ी एक कौड़ी भी ग्रहण न करके उत्तम याचक का आदर्श उपस्थित करते हैं। इस प्रकार दोनों ही यशस्वी हो जाते हैं। देखिए, अब यहाँ पर उन्होंने तो संपूर्ण सृष्टि का जितना उनके पास धन आया था उन्होंने सब कुछ देने की बात कर दी और देने के लिए इच्छा भी जताई, लेकिन वहां से ध्यान रखना कि उन्होंने कितनी ली, एक कौड़ी भी अतिरिक्त नहीं ली। उनको केवल चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्रिकाओं की आवश्यकता थी जो उन्होंने ली और वहां से क्या हो गए, वापिस चले गए। लेकिन एक बात ध्यान रख लेना कि याचक हमेशा ऐसा ही होना चाहिए जैसा हम इनके कौत्स और रघु के बीच में संवाद चल रहा था। ठीक, तो उन्होंने तो पूरा संपूर्ण, लेकिन आज का युग ऐसा है कि अगर उन्होंने कहा कि नहीं एक नहीं देना है तो वो कहता अरे दो दे दो तो मैं लेकर के निकल जाऊंगा। लेकिन इससे होता क्या है, इससे उसका अपयश नष्ट हो जाता है। देखिए यहां पर पूरी प्रजा प्रसन्न हो गई है रघु से और कौत्स से। चलिए प्रश्न क्रमांक पांच पर चलते हैं। अधोलिखितेषु रिक्त स्थानेषु विशेष विशेषण पदानि पाठ्यांशात चित्वा लिखत। यहाँ पर अधोलिखितेषु माने नीचे लिखे हुए रिक्त स्थानों में विशेष और विशेषण के पदों को पाठ्य के अंश से निकाल करके चित्वा माने चुन करके लिखत माने लिखो। खाली स्थान अध्वरे खाली स्थान कोश जाताम जातम खाली स्थान अनुमित तव्यस्य खाली स्थान फल प्रसूति खाली स्थान विवर्जिताय। ठीक, इस प्रकार से यहाँ पर आपको विशेषण और विशेष देना है। अध्वरे माने कौन सा यज्ञ किया था उन्होंने? विश्वजित, ठीक। और कोश जातम निशेष विश्रामृत, मतलब उनका जो पूरा संपूर्ण जितना भी था पूरा धन वो सब चला गया। अर्घ पात्र अनुमितव्य, अर्घ पात्र से उन्होंने अनुमान लगा लिया था कि ये अब कितने योग्य बचे हुए हैं। आरण्य कोपात्य फल प्रसूति, आरण्य कोपात्य फल प्रसूति, ठीक, जंगल में क्या है, जिस प्रकार से निवार में से प्रसूति फलों को निकाल लेते हैं। शमयावेश विवर्जिताय, ठीक, आवेश में आकर के उन्होंने क्या कर दिया, मुझसे बहुत सारा धन मांग लिया। प्रश्न क्रमांक पांच को देखिएगा, विग्रह पूर्वकम समा, समास नाम निर्देश। विग्रह पूर्वक, विग्रह विग्रह करके समासों के नाम यहाँ पर निर्दिष्ट करना है। तो चलिए निर्देश करते हैं। सबसे पहले उपात्य विद्या दिया हुआ है, तपोधनम वर्तंतु शिष्या। तो यहाँ देखिएगा आपके ये पूरे समास दिए हुए हैं, समासों के नाम भी मैंने यहाँ आपको मेंशन किए हैं, ठीक। उपात्त विद्या, उपात्त विद्या में दिया उपात्ता प्राप्ता विद्या एन शाह, ठीक, जिसने प्राप्त कर ली हो संपूर्ण विद्या, बहुव्रीहि समास अर्थात कौत्स। तपोधना, तपः एव धनम यस सह तपोधना, ये भी है। देखिए तप, तप रूपी जिसका हो धन, ठीक, वो कौन है? कौत्स, तो वो भी बहुव्रीहि समास में आ जाएगा। वर्तंतु शिष्यः, तो यहाँ वर्तंतो शिष्याः, वर्तंतु के शिष्य, तो षष्ठी तत्पुरुष समास यहाँ पर आपका हो जाएगा। फिर महर्षि दिया हुआ है, महान ऋषि, महान चासौ ऋषि, महान ऋषि, तो आप इसमें कर्मधारय समास लगा देंगे, जिसकी विशेषता के बारे में विशेषण और विशेष का बहुलता के बारे में दर्शा दिया जाए। विहिताध्वरस्ध्वराय विहितम अध्वरम एन सह तस्मै बहुव्रीहि समास। जहां पर उन्होंने कहा कि देखिए अध्वरम एन, जिसने किया हो ऐसा अध्वराय के लिए, यज्ञ के लिए, जिसने दान कर दिया हो संपूर्ण यज्ञ के लिए। जगदेक नाथा, जगतम एकम नाथा यस्य सा जगदेक नाथा, तो यहाँ पर जगत का एक ही स्वामी, बहुव्रीहि समास। नृपति ही नृणाम पति, अर्थात जो नरों का स्वामी हो, तो षष्ठी तत्पुरुष समास। फिर यहाँ पर अनावाप्य, अनावाप्य तो न अवाप्य अनावाप्य, नहीं तत्पुरुष समास यहाँ पर हो जाएगा। एक बात ध्यान रखना, बहुव्रीहि समास में यहाँ होता है मने एक अन्य पदार्थ प्रधान हो, जिसमें अन्य पद की प्रधानता हो वो बहुव्रीहि समास, और जहां पर प्रायण उत्तर पद प्रधान हो वो तत्पुरुष समास में आ जाएगा। और कर्मधारा विशेषण विशेष बहुलम जहां पर हो, विशेषण और विशेषता की बहुलता दर्शा दी जाए वहां कर्मधारा समास। बहुव्रीहि फिर से अन्य अन्य पद प्रधान और तत्पुरुष उत्तर पद प्रधान। नई तत्पुरुष समास होता है जिसमें जो जन्मा ही नहीं है, जो है ही नहीं, उसको नई तत्पुरुष समास में रखा जाता है। प्रश्न क्रमांक छह पर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक हमारा छह क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा कि अधोलिखता नाम पदानाम समुचित समुचितम योजनम कुरुत। यहाँ पर इन पदों को उचित रूप से आपको क्या कर देना है, मिल करना है। तो सबसे पहले ते दिया हुआ है, ते के लिए चतुर्दश है, चतस्त्रः दश च, तो गुरु दक्षिणार्थी और अस्खलित उपचाराम अहानि चैतन्यम स्वस्ति अस्तु कोत्सः प्रबोधः प्रकाशो वा द्वित्राणि भक्तिम। ठीक, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इनको मैच करना है, मेल करना है, मतलब जोड़ियां मिलाना है। तो जोड़ियां मिलाने के लिए क्या करना है, ते, तो ते के लिए आपका देखिए यहाँ पर स्वस्ति अस्तु, तुम्हारा कल्याण हो, ऐसा उन्होंने कहा था। ते माने बे, ठीक है ना, बे तुम्हारा स्वस्ति अस्तु कल्याण हो। चतस्त्रः दश च, ठीक, अर्थात जो चतुर्दश है, चतुर्दश, और आस्खलित उपचाराम माने भक्तिम, ठीक। फिर इसके बाद चैतन्यम माने प्रबोधा प्रकाशो वा, फिर इसके बाद कौत्सः गुरु दक्षिणार्थी, कौत्स दुर्ग और द्वित्राणी अहानी, दो दो तीन दिन। ये सिक्स नंबर की आपकी एक्सरसाइज है। फिर इसके बाद सेवन नंबर की एक्सरसाइज जो आपकी दी हुई है उसको ध्यान से देखिएगा। लिखा हुआ है कि प्रकृति प्रत्यय विभागम क्रियताम, प्रकृति और प्रत्यय को अलग अलग करो। प्रकृति और प्रत्यय को क्या करना है, अलग अलग करना है। तो कैसे करेंगे हम इनको अलग अलग, ध्यान से आपको देखना है। ठीक, यहां लिखा हुआ है सबसे पहले अर्थो, क्या दिया हुआ है, अर्थो, अर्थो। दूसरा दिया हुआ है मृणमयम, और यहां दिया हुआ है शासितुः, फिर अवशिष्टः, फिर इसके बाद उक्तः, फिर इसके बाद प्रसुस्तम, प्रसुस्तुतम, फिर उक्ता प्रस्तुतम, फिर इसके बाद अवाप्य, फिर लब्धम, फिर अवेक्ष। ये आपके पद दिए हुए हैं, आपको इनको क्या करना है, प्रकृति और प्रत्यय को अलग अलग करना है। तो अलग अलग कर लेते हैं। प्रकृति मतलब मूल धातु कहलाती है, प्रत्यय मतलब जो पीछे जुड़ने वाले होते हैं। एक बात बात ध्यान रखना कि जो प्रत्यय होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, आपको मालूम है। एक तो कृदंत प्रत्यय होता है और एक तद्धित प्रत्यय होता है। कृदंत प्रत्यय जो होता है वो हमारा धातुओं में ऐड होता है और जुड़ता है पीछे, और जो तद्धित प्रत्यय होता है वो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण आदि में हमारा जुड़ता है। ठीक, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे। सबसे पहले दिया हुआ है अर्थो। अर्थों में अर्थ हमारा शब्द है और इन्हीं प्रत्यय है, और इसमें इन्हीं में इन हमारा शेष बचेगा, इसमें से ई का लोप हो जाएगा और बचेगा इन, तो इससे हमारा रूप बनेगा क्या, अर्थो। आ और ई मिलकर के यहाँ गुण कर लेगा और रूप बन जाएगा अर्थो। तो पुल्लिंगवाची शब्द बनेगा, प्रथमा विभक्ति एक वचन का आपका रूप बनाएगा अर्था। ठीक, क्या बन जाएगा यहाँ, अर्था। इसके बाद मृण्मयम, क्या दिया हुआ है, मृणमयम। तो मृत यहाँ पर धातु रहेगी, मयट प्रत्यय रहेगा और मृट मयट यहाँ पर मृटमयम बन जाएगा, मृडमयम। नपुंसक लिंग का रूप है, प्रथम विभक्ति प्रथम नपुंसक लिंग है, प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप बनेगा यहाँ पर। क्यों, मृत धातु है हमारी मिट्टी, ठीक, और मृणमयम जो मिट्टी से बना हो उसे कहते हैं हम मृणमयम। तो उनका पात्र भी क्या था, मिट्टी का बना हुआ था जो लेकर के वो आए हुए थे। ठीक है, तो इसी प्रकार से उन्होंने यहाँ पर देखा है। और अगले प्रत्यय को हम लोग देखेंगे शासितु, मतलब शास, आपकी शास धातु रहेगी, शा ठीक, तो त्रिच प्रत्यय रहेगा, त्रिच प्रत्यय से आपका सा से तुम बनेगा, यहाँ पर भी ता आपका शेष रहेगा, त्रिच में चा का लोप हो जाएगा और पुल्लिंग वाची षष्ठी विभक्ति एक वचन में आपका यहाँ रूप बन जाएगा। फिर इसके बाद दिया हुआ है अवशिष्ट, अव उपसर्ग रहेगा और शास धातु रहेगी और कित प्रत्यय रहेगा, अवशिष्ट बन जाएगा, यहाँ इट का आगम होगा, पुल्लिंग वाची प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप बनेगा अवशिष्टा। ठीक, उपसर्ग आपका आ है इसमें, इसमें मूल धातु आपकी ये है जो प्रकृति के रूप में आपके यहाँ काम कर रही है, ये शब्द है, ये धातु है, ये धातु है, ये उपसर्ग है, ये धातु है और ये आपकी वच धातु आ गई है उक्ता बनने के लिए। यहाँ आपकी वच धातु का उच्च में संप्रसारण हो जाएगा इंगियण संप्रसारणम सूत्र से, और कित्वा प्रत्यय में त्वा शेष बच जाएगा, ध्यान रख लेना, और यहाँ पर केवल कित में ता शेष रहेगा। अव्यय पद होने की वजह से ये आपका सीधा बनेगा उक्त्वा, बोलकर, ऐसा अर्थ निकलेगा बोलकर। फिर इसके बाद अगला हमारा जो शब्द दिया हुआ है प्रस्तुतम। प्रस्तुतम में प्रा उपसर्ग है, स्तु धातु है और कित प्रत्यय है, जिससे आपका कित प्रत्यय में केवल ता शेष रहेगा और नपुंसक लिंग प्रथमा विभक्ति एक वचन में आपका रूप बन जाएगा। तो ध्यान रखेंगे प्रस्तुतम, यहाँ पर प्रा उपसर्ग पूर्वक स्तु धातु लगेगी तो ता जुड़ जाएगा और नपुंसक लिंग में बनाएंगे तो प्रस्तुतम, प्रस्तुता, प्रस्तुता, प्रस्तुतम ऐसे बनेगा। उक्ता दिया हुआ है वच धातु और कित प्रत्यय। वच धातु फिर यहाँ पर आपका उ का वा, वा का उ बनेगा, इंगियणा संप्रसारणम से संप्रसारण हो जाएगा धातु का, और पुल्लिंगम प्रथमा एक वचन का रूप बनेगा पुल्लिंग में। ठीक, उक्ता बोलने के लिए। फिर यहाँ पर दिया है अवाप्य, अवाप्य दिया हुआ है, अ उपसर्ग है, आप धातु है और ल्यप प्रत्यय है। ठीक है, अ उपसर्ग है, आप धातु है, ल्यप प्रत्यय में आपका ला और पा की संज्ञा होकर के या बचेगा तो अवाप्य बन जाएगा, अव्यय पद आपका यहाँ पर भी हो जाएगा। क्या होगा ये? अव्यय पद के रूप में आपका काम करेगा। फिर इसके बाद लब्धम दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है यहाँ? लब्धम। तो लभ धातु है, लव धातु कित प्रत्यय से आपका यहाँ ता शेष बच जाएगा तो लब्धा बनेगा। ये नपुंसक लिंग का है, इसीलिए यहाँ प्रथमा विभक्ति एक वचन में लब्धम बना हुआ है। तो लब धातु से बा ये अपने तृतीय वर्ण में क्या हो जाएगा? परिवर्तन करेगा, पहले चरत्व होगा फिर जसत्व होकर के पहले ये जाएगा पा वर्ग में, पा अपने तो लप बनेगा, फिर यहाँ लप बनेगा और लप से यह फिर जसत्व होकर के अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में परिवर्तन होकर के पा फा बा में परिवर्तन होगा और लव बन जाएगा लव। ठीक, लब फिर ता के स्थान पर धा हो जाएगा, कैसे? ता था धा, तो चतुर्थ वर्ण में परिवर्तन हो जाएगा ता वर्ग का। ठीक है, तो यहाँ पर आगे देखेंगे तो नपुंसकलिंग में ये हमारा बन जाएगा। अवेक्ष में भी हमारा अ उपसर्ग दिया है, ईक्ष धातु है, ल्यप प्रत्यय है, ल्यप प्रत्यय में लकार और पकार की संज्ञा होकर के आपका या शेष रह जाएगा।
क्या हो जाएगा, यहाँ या शेष रहेगा और अ उपसर्ग में ईक्ष धातु से यहाँ आ और ई मिलकर के यहाँ क्या कर लेगा, गुण कर लेगा। आ के बाद ई आने पर ए होता है तो यहाँ पर ए की मात्रा लग जाएगी और अवेक्ष बन जाएगा, या आपका सीधा सीधा जुड़ जाएगा। यहाँ पर भी अव्यय पद के रूप में ये काम करेगा। फिर इसके बाद हमारी एक्सरसाइज आठ नंबर की है। आठ नंबर की एक्सरसाइज को ध्यान से देखना है। लिखा हुआ है विभक्ति लिंग वचन आदि निर्देश पूर्वकम पद परिचयम लिखत। वचन भी लिखना है, लिंग भी लिखना है, इन सारी चीजों को आपको इसमें लिखना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले तो मैं बता दूं आपको कि विभक्तियां हमारी कितनी होती हैं। विभक्तियां हमारी सात होती हैं, ठीक है ना। संबोधन को मिला लिया जाए तो आठ हो जाती हैं, ठीक है। तो और फिर इसके बाद लिंग की बात करें तो संस्कृत में लिंग हमारे तीन होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। वचनों की बात करें तो वचन भी तीन होते हैं संस्कृत में, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, ठीक। और इन्हीं को आपको निर्देश पूर्वक इन पद की परिचय करना है, पद परिचय आपको यहाँ पर देना है। पद परिचय को आप यहाँ देंगे तो कैसे देंगे वो ध्यान से आपको देखना है। जैसे लिखा हुआ है जनस्य, ठीक, द्वौ तौ सुमेरो प्राताः सकाशात में भूयः वित्तस्य गुरुणा। इनमें कौन सी विभक्ति है, कौन सा वचन है, कौन सा लिंग है, आपको ये सब देना है। जैसे ये गुरु शब्द दिया हुआ है तो गुरु आपका तृतीय विभक्ति का है, एक वचन का रूप है, पुल्लिंगवाची शब्द है। ऐसे आपको छांटना है इनमें से अलग अलग। चलिए ये लिखे हुए, जैसे जनस्य शब्द दिया हुआ है, जन मूल शब्द है इसमें, इसका मूल शब्द क्या है, जन। तो यहाँ लिखा हुआ है मूल शब्द, जन शब्द से बना हुआ है जनस्य, ठीक, पुल्लिंगवाची शब्द है और षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप है, जन के रूप चलेंगे कैसे, जैसे आपने देखे ना, जनः जनौ ऐसे बनते हैं ना, जनः जनम जनेन जनाय जनात जनस्य ऐसे बनेंगे, ठीक। द्वौ दिया हुआ है तो द्वि इसमें हमारा मूल शब्द हो जाएगा, ठीक। पुल्लिंगम पुल्लिंग शब्द है, प्रथमा और द्वितीया में एक समान बनता है, द्विवचन का रूप है, ठीक। द्वौ द्वौ ध्यान रखना, और ये द्विवचन में बनता है, प्रथमा और द्वितीया में द्विवचन में बनता है, द्वौ द्वौ जैसे रामौ रामौ बनता है ना, वैसे ही तौ, तो ये भी तत् के रूप है, तद के पुल्लिंगवाची है और प्रथमा द्वितीया में द्विवचन में ये रूप बनता है। जैसे कैसे सह, जैसे सह तौते सह तौते ऐसे बनता है ना, सह तौ ते, फिर यहां बनेगा सह तम तौ, फिर यहां बन जाएगा तान। तो आप देखिएगा द्विवचन में आ गया ना, प्रथमा और द्वितीया में तौ तौ, तो यहाँ पर भी आपका तौ तौ तत् के रूप है और कहाँ बन जाएगा पुल्लिंग प्रथमा और द्वितीया में द्विवचन में दोनों में बनेगा। फिर इसके बाद दिया हुआ है, ये सर्वनाम रूप है, ध्यान रखना। फिर लिखा है सुमेरोह, तो सुमेरु पर्वत, सुमेरु पर्वत इसका मूल नाम है सुमेरु, पुल्लिंगवाची शब्द है, पंचमी और षष्ठी में बनता है एक वचन में सुमेरोह सुमेरो। जैसे गुरु के रूप चलते हैं गुरोह गुरोह बनता है, वैसे ही बनेगा सुमेरोह सुमेरोह। जैसे रघु के रूप चलते हैं रघोह रघोह, वैसे ही बनेगा सुमेरोह सुमेरोह। तो यहाँ पर भी ये पंचमी और षष्ठी के एक वचन में आपका रूप बन जाएगा। आगे देखें, उसी के साथ हम लोग चलेंगे और ये दिया हुआ है हमारा प्रातः, प्रातः शब्द दिया हुआ है। प्रातः में भी हम लोग देखेंगे अव्यय पद है हमारा। प्रातः में क्या है, अव्यय पद है, इसमें कुछ नहीं है। देखिए आपको मैं बता दूं, प्रातः में आप विभक्ति लगाएंगे तो ठीक है जी, केवल अव्यय पद है, मूल पद, इसलिए इसमें विभक्ति वचन आप नहीं लगा सकते। लेकिन फिर भी अगर जैसे देखें तो ये वचन में आ जाएगा अपना, क्योंकि सुबह होती है तो एक ही वचन रहता है, ठीक, और उसको बहुवचन में ले जाओ चाहे एक वचन में ले जाओ, बात एक ही है। सुबह मतलब सुबह, एक वचन, ठीक है। और विभक्ति के लिए कुछ नहीं, आपको लगाएंगे तो रामा के समान तो प्रथमा विभक्ति आप लगा सकते हैं, बाकी और होता नहीं है। और लिंग की बात करें तो पुल्लिंग स्त्रीलिंग कोई इसमें भेद नहीं रखता है। सकाशात ये भी हमारा अव्यय पद की श्रेणी में आता है, इतना ध्यान आपको रखना है, ठीक। में अस्मद का रूप है, ये आप ध्यान रखना, ये सर्वनाम रूप है, जिनका आपकी आवश्यकता है, जो अव्यय पद होते हैं इनके रूप नहीं चलते, ध्यान रखना, ठीक है ना। इनकी विभक्तियां होती हैं ना वचन होते हैं। फिर में शब्द है अस्मद में तो त्रिषु लिंगेषु। अब मह्यम मम, ये आपका जो बनता है चतुर्थी और षष्ठी विभक्ति में बनता है, ध्यान रखना। ये मूल शब्द में मह्यम और मम बनेगा, में वैकल्पिक रूप है, चतुर्थी और षष्ठी विभक्ति में एक वचन में आपका विकल्प से बनता है, ठीक है ना। वैसे तो बनता है अस्मद का रूप अहम माम मया मह्यम मम मम मत मई, ऐसे बनता है, लेकिन ये वैकल्पिक रूप है, विकल्प से बनता है में चतुर्थी और षष्ठी में। भूया दिया हुआ है, ये भी आपका अव्यय पद है, बस। इसके बाद वित्तस्य शब्द दिया है तो वित्त इसका मूल शब्द हो जाएगा, नपुंसक लिंग हो जाएगा और विभक्ति षष्ठी और एक वचन में आपका रूप ये बनेगा षष्ठी विभक्ति में वित्तस्य जैसे रामस्य, ठीक। गुरुणा, गुरुणा गुरु शब्द है, पुल्लिंग है, तृतीया विभक्ति एक वचन में आपका रूप यहाँ बन जाएगा, ध्यान रखना गुरुणा। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक हमारा नौ दिया हुआ है। नौ नंबर के प्रश्न को हम ध्यान से देखते हैं और इसमें लिखा हुआ है अधोलिखतानाम क्रियापदानाम अन्येषु गुरुवचनेषु, अन्येषु गुरुवचनेषु रूपाणि लिखत। नीचे लिखे हुए क्रियापदों के, ठीक, अन्येषु माने अन्य में, पुरुष वचनेषु माने पुरुष वचनों में, रूपाणी माने रूप, लिखत माने लिखो। जो यहाँ पर ये क्रियापद दिए हुए हैं इनके अन्य पदों में आपको पुरुष वचनों में इनको लिखना है। कौन से पुरुष का है, कौन से वचन का है, वो आपको यहाँ लिखना है। जैसे आग्रहीत, दिदेश, अभूत, जगाद, उत्साह से, उत्साहते, अर्दति, याचते, अवोचत, ये पद दिया हुआ है। उसी के साथ आपको यहाँ पर क्या करना है, इनको लिखना है। तो यहाँ पर भी आपको वही लिखना है जैसे अभी हम लोग प्रकृति और प्रत्यय को अलग अलग करके आए हैं, तो यहाँ पर भी आपको लकार, पुरुष और वचन बचाना है। ये आपकी क्रियाएं हैं, वहाँ पर प्रत्यय को अलग करना था, यहाँ पर आपको इन क्रियाओं को अलग करना है कि ये कौन से वचन की हैं, कौन से पुरुष की हैं, उनको आपको ध्यान से यहाँ करना है। जैसे अग्रहित लिखा हुआ है तो आ जुड़ गया है, तो एक ध्यान रखना कि ये लंग लकार भूतकाल में ही जाएगा, आ लगा हुआ है क्योंकि, तो गृह आपकी धातु रहेगी और लंग लकार में प्रथम प्रथमा प्रथम पुरुष के एक वचन का रूप कहलाएगा आग्रहित, आग्रहित, आग्रहिताम, आगृहन, ऐसे रूप बनेगा। दिदेश दिया हुआ है तो दिश धातु से परोक्षे लिट लकार में दुत्त होकर के दिदेश बनता है, प्रथमा एक वचन का रूप बनेगा। ठीक, परोक्षे लिट में, परोक्षे लिट सूत्र है, लिट लकार में बनता है और दुत्त होता है, इस धा, धातु का डबल हो जाता है। ठीक, जैसे अभूत दिया हुआ है तो ये भी भू धातु से बनता है और लुंग लकार में बनता है, प्रथमा विभक्ति एक वचन में रूप बनता है। जब आपको ये लकार पढ़ाऊंगा ना तो आपको दसों लकार पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि नाइन्थ टेंथ तक तो आपके पांच लकारों में काम हो जाता है, लेकिन आपको ये दसों लकार पढ़ने पड़ेंगे जो आपकी संस्कृत में दिए हुए। इलेवेंथ ट्वेल्थ है आपकी, ठीक, ध्यान रखना ट्वेल्थ वालों आपको तो ये पढ़ने पड़ेंगे। जगाद में गद धातु है और लिट लकार और यहाँ पर प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बन जाएगा जगाद। ठीक है, तो ध्यान रखना ये धातुएं भी अपने अपने स्थान पर अपना अपना पूर्ण दायित्व निभाती हैं। फिर उत्साहते लिखा है, उत्साहते, उत उपसर्ग है इसमें और सह धातु है और लट लकार प्रथम पुरुष और एक वचन में आपका रूप बनेगा उत्साहते, उत्साहेते, उत्साहंते, ऐसे आपका रूप यहाँ पर ये बन जाएगा। फिर इसके बाद दिया हुआ है अर्धति। अर्धति में यहाँ पर देखिए अर्ध धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का आपका रूप बनेगा अर्धति। याचते में भी याच धातु है, आत्मने पद की धातु है मांगने के अर्थ में, जैसे लब धातु सेव धातु बनती है ना, लभते लभेते लभंते, वैसे बनेगा याचते याचेते याचनते, तो लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का होगा लेकिन आत्मने पद की होगी। ठीक है, परस्मैपद पद और आत्मनेपद दोनों में अपनी धातुएं काम करती हैं। अवोचत वच धातु है, लंग लकार में प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, तो यहाँ पर भी वो वच धातु बनेगी, वच धातु से यहाँ पर क्या है अवोचत बन जाता है, आ लगा हुआ है तो लंग लकार का आपका सूचक हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक यहाँ पर हम लोग बढ़ेंगे और दस नंबर पर पहुंचेंगे। दस नंबर का यहाँ प्रश्न दिया हुआ है जिसमें लिखा है अधोलिखता नाम पदानाम विलोम पदानि लिखत, नीचे लिखे हुए पदों के विलोम पदों को आप क्या करो, लिखो। विलोम पदों को आपको लिखना है तो कैसे लिखेंगे विलोम पदों को, निशेषम खा अस्कृतः उदाराम और अशुभम और समस्तम, इस प्रकार से इनके पदों के विलोम पद लिखना है। विलोम का मतलब विपरीतार्थक, अपोजिट, बिल्कुल ठीक। निशेषम का शेषम हो जाएगा और असत्कृत का मतलब होगा सकृत, उदाराम का मतलब अनुदाराम और अशुभम का मतलब शुभम और समस्तम का मतलब असमस्तम।
ये विपरीत पद होते हैं विलोम पद, ये बहुत आपको ध्यान रखना, परीक्षाओं में बिल्कुल पूछे जाते हैं। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक हम लोग किस पर चलेंगे, ग्यारह नंबर पर। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो ना हो इसलिए मैं शीघ्रता थोड़ा सा कर रहा हूं, ध्यान रखना। बस आप तो यदि कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर देते जाना है, और यदि आपको बढ़िया से आपको सब बन रहा है, चल रहा है, और, और तो आगे आपको अपने दोस्तों तक शेयर भी करते जाना है, वीडियो को लाइक भी करते जाना है। अधोलिखतानाम पदानाम वाक्येषु प्रयोगम कुरुत। नीचे लिखे हुए पदों को अब वाक्यों में आपको प्रयोग करना है। वाक्यों में प्रयोग करने के लिए बहुत सारे विद्यार्थी हमारे ऐसे भी होंगे जिनसे वाक्य बनाते नहीं बनते होंगे, ठीक है। उसके लिए आपको ग्रामर की क्लास को ज्वाइन करना होगा, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपसे बनते हैं तो छोटे छोटे सरल वाक्य बना लिया करो, जिससे नंबर भी आपको पूरे मिल जाए और आपको ज़्यादा लोड भी नहीं लेना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको तैयार करना। जैसे नृपा माने राजा, अर्थी माने चाहने वाला किसी चीज़ का, वासुरम, ठीक, वृष्टि, वित्तम, वदान्य, द्विजराय और गर्भ, घना, वार्तम, ये पद दिए हुए हैं। आपको इनका क्या करना है, वाक्यों में प्रयोग करना है, तो छोटे छोटे वाक्य बना लेना। जैसे नृप का मतलब, नृपः का मतलब क्या होता है, राजा, तो नृपः रघु कौत्साय समस्तम धनम अयच्छत, ठीक। तो नृपः माने राजा रघु ने, नृपः रघु, राजा रघु ने कौत्स के लिए समस्त धन अयच्छत मन दे डाला, ठीक, देना चाहते थे। तो यहाँ पर कौत्स, देखिए यहाँ पर नृपा शब्द आ गया, मतलब इनका प्रयोग भी होना चाहिए शब्दों का और वाक्य भी बन जाना चाहिए। अर्थी का मतलब होता है याचक या मांगने वाला या चाहने वाला। यहाँ पर कौत्स गुरु दक्षिणार्थम अर्थस्य अर्थी आसीत, यहाँ कौत्स गुरु दक्षिणा के लिए अर्थ के चाहने वाले थे, धन के। भासुरम भास्वरम, अर्थात यहाँ पर भासुरम का मतलब सुशोभित होना, तो रघु भासुरस्य सुवर्ण राशिम कौत्साय अयच्छत, ठीक। रघु भासुर क्या करते हैं, अपनी उससे आत्मशक्ति से क्या करते हैं, और सुवर्ण राशि को, सोने की राशि को कौत्स के लिए क्या कर देते हैं, बहुत भंडार भी कहते हैं इसको, भंडार से क्या कर देते हैं, धन को देते हैं। वृष्टिम वर्षा, रघु कोष गृहे सुवर्णमयी वृष्टिम अभवत, रघु के कोष गृह में क्या होती है, सुवर्ण वृष्टि, स्वर्णमयी सोने की वृष्टि होती है। वित्तम माने धनम, मुनीनाम तपः यो वित्तम अस्ति, मुनियों का तप ही उनका धन होता है, मुनियों का तप ही क्या होता है, धन कहलाता है। मुनियों का धन कोई अलग से नहीं होता, वो तपस्या करते हैं उसी को वो अपना धन मानते हैं। जैसे वदान्य माने दानी, वदान्य का मतलब दानी। रघु याचकेशु उदारः वदान्यः आसीत, राजा रघु याचकों में उदार दानी हुए थे, बहुत बड़े दानी थे राजा रघु। द्विजरा द्विजराज चंद्रमा, द्विजराज का मतलब चंद्रमा। रात्रौ आकाशे द्विजराजः दिव्यति, रात्रि में आकाश में, रात में आकाश में द्विजराज माने चंद्रमा, दिव्यति माने प्रकाशित होता है। गर्वः माने अहंकार, गर्वः।
ठीक, गर्व गर्वः उचितम न भवति, गर्व अहंकार उचित नहीं होता है, ठीक नहीं होता है। घनः माने मेघा, वर्षौ घनः गर्जति वर्षति चा, ठीक, वर्षौ माने वर्षा में, ठीक, वर्षा में घना माने बादल, गर्जति चा बरसति चा, ठीक, गरजते हैं और बरसते हैं। वार्ताम का मतलब कुशलताम, वार्ताम का मतलब कुशलताम, अर्थात उनके हालचाल को पूछना, ठीक ठाक। राजा प्रजाया वार्ताम इच्छति, राजा प्रजा की सकुशलता को की इच्छा रखते हैं, उनकी कुशलता के बारे में जानते हैं। अब प्रश्न क्रमांक यहाँ बारह नंबर का आ गया है। बारह नंबर का हमारा प्रश्न क्या कहता है, ये भी आपको ध्यान से देखना है। लिखा हुआ है अधोलिखितानाम अन्वयम कुरुत, नीचे लिखे हुए पद का आपको क्या करना है, अन्वय करना है। अन्वय करेंगे तो कैसे, सा मृण्मय, सा मृण्मयम वीत हिरण्यत्वात् खाली स्थान आतिथेया, ये पूरा श्लोक है, इसका आपको अन्वय कर देना है। बस अन्वय कर दीजिए, जिसमें लिखा हुआ है सह अनर्घशीला यशसा प्रकाशा आतिथेया वीत हिरण्यत्वात् मृण्मये पात्रे अर्घम निधाय श्रुत प्रकाशम अतिथिम कौत्सम प्रति उज्जगाम। पूरा ये वाला जो आपका श्लोक है इसको आपको अपनी बुक से पढ़ना है, मैंने पूरा नहीं लिखा, इसकी पंक्ति का आपको अन्वय करना है। तो उन्होंने कहा है कि वह अनर्घशील यशसा प्रकाशा, तेजवान अपने सम्मान से सब कुछ करते हुए तेजवान वह कौन, राजा रघु अतिथि के लिए क्या करने लगे, वीत हिरण्यत्वात्, और सोने चांदी के पात्रों की जगह पर मिट्टी से बने हुए पात्र में अर्घ लेकर के श्रुत प्रकाशम अतिथिम कौत्सम इति जगामा, और अतिथि का सत्कार करने के लिए वहां पहुंचे और बोले। फिर इसके बाद समाप्य, समाप्य विद्येन मया महर्षि, समाप्य विद्येन मया महर्षि खालिस्तान पुरस्तात, ये भी आपका श्लोक दिया हुआ है कि इस विद्या समाप्ति के बाद मेरे द्वारा गुरु से बार बार ये कहने पर कि मुझे आपको क्या देना है, गुरु दक्षिणा देनी है, गुरु दक्षिणा देनी है, तब वो कहते हैं अब लाओ गुरु दक्षिणा, ठीक है ना, गुरु दक्षिणा लानी। उसी वाले श्लोक का ये आपका अन्वय है कि समाप्त विद्येन मया महर्षि गुरु दक्षिणायै विज्ञापिता अभूत सह चिराय आस्खलित उपचाराम ताम में भक्तिम एव पुरस्तात् अगणयत। और उन्होंने जितना मुझे ज्ञान दिया था उसी की एक प्रत्येक विद्या के आधार पर गणना करते हुए उन्होंने हमें क्या दे दिया, के दे क्या दे दिया, बोले मैंने तो बहुत लंबे समय तक उनकी सेवा की थी, उन्होंने उसी को गिन लिया कि ये गुरु दक्षिणा हो जाएगी, लेकिन बाद में सब क्या दिया, चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्रिकाएं। सा त्वम प्रशस्ते महिते मदीये त्वदर्थम, सा त्वम प्रशस्ते महते मदीय त्वदर्थे, और उसके लिए ठीक बोले अब व्यवस्था कर दूंगा तो थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। तो सा त्वम मदीये महिते प्रशस्ते अग्न्यागारे चतुर्था अग्नि युवशन द्वित्राणि अहानि षोढुम अर्हसि हे अर्हन तदर्थम साधयितुम यावत यते, यावत यते। यहाँ पर भी उन्होंने कहा कि मेरी यज्ञशाला में आप थोड़ा सा दो तीन दिन मुझे समय दीजिए, प्रतीक्षा करिए, मैं कुछ आपकी व्यवस्था करता हूँ। प्रश्न क्रमांक यहाँ तेरह नंबर का है। तेरह नंबर के प्रश्न को आप ध्यान से देखिएगा। लिखा हुआ है आपका कि अधोलिखितेषु प्रयुक्तानाम अलंकरणानाम निर्देशम कुरुत, नीचे लिखे हुए अलंकार अलंकाराणाम निर्देशम कुरुत, इनके अलंकारों को आपको निर्देश करना है कि इसमें कौन सा अलंकार दिया गया है। अलंकारों को देखिएगा, इसमें दिया है कि यतः त्वया ज्ञान अवशेष वाप्तम लोकेन चैतन्यमिवोष्णस्मे। तो आप सीधा सीधा इनके अलंकार देखिए, इसमें उपमा अलंकार है, बस इतना ध्यान रखना, इव आ गया ना, इव चैतन्यम इव उष्ण रस में, सूर्य के समान चैतन्यता, तो यहाँ पर उपमा कर दी गई, इसलिए उपमा अलंकार। शरीर मात्रे नरेंद्र तिष्ठन भासी इव अवशिष्टा, तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि इव आ गया है, इसलिए आपको उपमा अलंकार लगा देना है, ध्यान रखना, ठीक। फिर तम भूपतिर भा सुरहेम रासिम वज्र भिन्त्रम भिन्न वज्र भिन्न तंत्रम, तो यहाँ पर आपका अनुप्रास उपमा अलंकार दोनों हो जाएंगे, ठीक। अनुप्रास अलंकार देखिए, अनुप्रास अलंकार में भी आप देखते हैं जहां वर्ण की बार बार आवृत्ति हो जाए, ठीक, वहां पर आपका अनुप्रास अलंकार होता है। और उपमा अलंकार जहां आपकी उपमा दर्शाती जाए तो पूरे श्लोक में दोनों अलंकार आपको यहाँ मिल जाएंगे। फिर इसके बाद नीचे लिखे हुए छंदों को निर्दिष्ट करो, निर्विश्यता, ठीक। अधोलिखितेषु छंदः तमध्वरे विश्वजिति क्षितिसम वर्तंतु शिष्या। आपको यहाँ पर आप छंद भी पढ़ने होंगे, अलंकार भी पढ़ने होंगे, एक बात ध्यान रख लेना, ट्वेल्थ क्लास के जितने भी विद्यार्थी हैं, तो इसमें उपजाति छंद हो जाएगा, ठीक, उपजाति छंद हो जाएगा। फिर इसके बाद गुरुवर्थ मर्थी श्रुत पार दिश्वा नवावतारा, गुरुमर्थ मर्थी, ठीक है ना, गुरु गुरु की दक्षिणा के लिए, तो इसमें भी उपजाति छंद हो जाएगा। आपसे छंदों पर भी मैं चर्चा करूंगा व्याकरण की क्लास में, ठीक, ध्यान रखना। अभी आप इसको पूरा कर लीजिए। सात्वम प्रशस्ते महिते तदर्थम, तो यहाँ पर भी आपका उपजाति छंद। वैसे आपके इस पाठ में ज़्यादा छंद और ज़्यादा अलंकार नहीं है समाहित, ठीक, लेकिन जो जो है मुख्य रूप से उन पर भी तो आपको चर्चा करनी ही होगी। प्रश्न क्रमांक यहाँ पंद्रह नंबर का है कि रघु कौत्स संवाद, क्या दिया है? रघु कौत्स संवाद, सरल संस्कृत भाषा स्वकीय वाक्य विशदयत, ठीक। कौत्स संवाद संस्कृत भाषा से अपने द्वारा वाक्यों को क्या करो, यहाँ रचो। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा इनका संवाद देख लेना। रघु विश्वजित यज्ञ सर्वस्वदानम अकरोत् तदा एव वर्तन्तु शिष्या कौत्सा गुरु दक्षिणार्थम धनम याचितुम रघुम उपागच्छत। रघु मृत्तिका मृतिका पात्रे अर्घम आदाय कौत्सम सत्कृतवान मृतिका पात्रेण कौत्सा ज्ञातवान यत् रघु तस्य धनासाम पूरयितुं समर्था नास्ति, अतः कौत्स राज्ञे स्वस्ति कथयित्वा प्रतियातु कामः अभवत्। रघो द्वारात् याचकः अपूर्ण कामः निवृत्तः इति परिवादात् भीतः रघु कौत्सम अवरुद्धः तस्य मनोरथम अपृच्छ कौत्सः सर्वं वृत्तान्तम् अकथयन् अवदन्। और महर्षि वर्तन्तो अहम चतुर्दश विद्याम अधीतवान तथा अहम तस्मै गुरुदक्षिणायै निवेदित वान। यहाँ पर देखिए इसमें क्या उन्होंने बताया है कि जो रघु और कौत्स के बीच का संवाद है वो सरल संस्कृत में आप यहाँ लिखो। तो मैंने यहाँ आपको ये लिख दिया, आप भी इसको लिख सकते हैं बहुत अच्छे से कि रघु ने एक राजा रघु ने विश्वजित यज्ञ को यज्ञ में सब कुछ दान कर दिया था। तदा यो फिर वर्तंतु के शिष्य कौत्स गुरु दक्षिणा के लिए वहां पर आए रघु के पास और रघु ने मिट्टी के बर्तन से अर्घ के साथ उनका सत्कार किया और मिट्टी के पात्र को देख करके जान करके रघु के उस धनासा धन को पूरा नहीं कर सकते ऐसा उन्होंने सोचा। कौत्स ने क्या किया, ए, स्वस्ति कल्याणम, तुम्हारा कल्याण हो, ऐसा कहकर के वह वहां से जाने की इच्छा रखने लगे। रघु के द्वार से यदि कोई याचक अपूर्ण पूरे काम को ना किए बिना लौट जाए तो उनकी निंदा होगी, ऐसा मन में सोचते हुए उन्होंने उनको रोका और उनकी इच्छा को पूछा। और कौत्स ने पूरा वृत्तांत उनसे कहा कि महर्षि वरतंतु ने हम चतुर्दश चौदह विद्याओं के बदले में चौदह करोड़ मुझसे स्वर्ण मुद्राओं मुद्रिकाओं की क्या की है, इच्छा जताई है। फिर इसके बाद सा मम गुरु भक्तिम यो गुरु दक्षिणाम अमन्यत मम भूयो भूय निर्बंधात महर्षि रुष्टा जाता सा चतुर्दश विद्याम परिसंख्या मह्यम चतुर्कोटि सुवर्ण मुद्रिकाम अपहर्तुम आदिदेशा अतएव अहम धनार्थी सन भवता समीपे आगच्छम। इसीलिए मैं तुम्हारे पास यह देखो, मैं तुम्हारे पास चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्रिकाएं लेने के लिए समीप में आगच्छम मैंने आया हूँ। रघु सर्वं वृत्तान्तं श्रुत्वा कौत्साय द्वित्राणि दिनानि अतिथि रूपेण स्थापितुं निवेदितवान् और कौत्सा राज्ञा निवेदन स्वीकृतवान्। याचका मनोरथं पूरितुं रघु प्रातः एव कुबेरम आक्रमयितुम् अंचितुम आक्रमणं भीता कुबेरा रात्रौ यो रघु कोशगृहे सुवर्ण वृष्टिम अकरोत्। रघु उदार भावात् समस्त सुवर्ण राशिं कौत्साय अयच्छत्, परंतु कौत्सः केवलं चतुर्दश कोटि मुद्रा एव गृहीत्वा गतवान्। एव उदार रघु निर्लोभः कौत्सः च द्वौ एव जगति धन्यौ अभवताम्। ठीक, तो यहाँ पर भी आप ध्यान रखना कि उन्होंने क्या कहा कि रघु ने उनके सारे वृत्तांत को जाना और दो तीन दिन रुकने के लिए, रुकने के लिए उनसे निवेदन किया। कौत्स ने राजा से निवेदन, राजा के निवेदन को स्वीकार कर लिया और उनकी इच्छा को पूरा करने के लिए कुबेर के ऊपर आक्रमण करने के लिए सोचने लगे। आक्रमण से भयभीत होकर के कुबेर ने रात्रि में रघु के कोष गृह में सुवर्ण की वृष्टि कर दी और उदार रघु, उदार भाव से रघु ने समस्त स्वर्ण राशि कौत्स के लिए प्रदान कर दी। परंतु कौत्स ने केवल चतुर्दश कोटि मुद्रा, जो चौदह करोड़ सोने की मुद्राएं ही उसमें से ग्रहण की एवं उदार रघु जिसका कोई निर्लो लोभ नहीं था और कौत्स ने ऐसे दोनों का क्या हुआ, जगत धन्यो अभवताम, पूरा संसार उनके इस व्यवहार को देख करके प्रसन्न हो गया।
इस प्रकार से ये हमारा अभ्यास कार्य पूर्ण होता है। ठीक, मैंने थोड़ा सा शीघ्रता की है, ठीक, इसलिए क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो रहा था इसलिए थोड़ा सा मैंने इसको थोड़ा सा जल्दबाजी की है। तो आप लोगों को यदि कहीं पर भी समस्या जाए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करते हुए अपने दोस्तों तक शेयर करना है। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा। एक बात ध्यान रखना, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म magnet brains है जो आपको हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन दे रहा है। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन के साथ साथ magnet brains आपको प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो magnet brains इंग्लिश मीडियम और magnet brains Hindi medium. English medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। और हिंदी मीडियम पर कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। तो देर किस बात की है, जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। एक बात ध्यान और रखना है, परीक्षा को ध्यान में रखते हुए magnet brains कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो नोट्स की जानकारी कैसे मिलेगी, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो E-Notes और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। यदि सोशल मीडिया पर अन्यत्र जगह भी आप लोग एक्टिव रहते हैं तो जल्दी से जल्दी आप संपर्क करिएगा। Facebook, Insta, Telegram, Twitter, WhatsApp group आदि पर सर्च करिएगा magnet brains को और पाइएगा बहुत बेहतर से बेहतर वीडियोज। ध्यान रखेंगे, अगली क्लास को लेकर के बहुत जल्द आपके समक्ष उपस्थित रहेंगे। तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।